आज का टाइप जनसंख्या से रिलेटेड है, परसेंटेज का टाइप ट्वेल्व। क्वेश्चन पढ़ते हैं आपके सामने। एक कस्बे की जनसंख्या दस हज़ार है। यदि पुरुष जनसंख्या में पाँच प्रतिशत और महिला जनसंख्या में दस प्रतिशत की वृद्धि की जाए, वृद्धि की जाए तो जनसंख्या इतना हो जाती है। तो कस्बे की वर्तमान जनसंख्या में महिलाओं की जनसंख्या कितनी है बतलाना है। एनटीपीसी का क्वेश्चन दो हज़ार इक्कीस का है। ध्यान दीजिए, कस्बे की जनसंख्या दी हुआ है दस हज़ार, दस हज़ार है मतलब ये वर्तमान जनसंख्या है, ठीक। एक पॉसिबिलिटी बतला रहा है, यदि पुरुष जनसंख्या में पाँच प्रतिशत महिला जनसंख्या में दस प्रतिशत की वृद्धि की जाए तो जनसंख्या इतना हो जाती है। ये आपको क्लू दिया है, तब बतलाइए वर्तमान जनसंख्या में महिलाओं की संख्या कितनी है। ठीक है, क्वेश्चन पढ़ते हैं, पढ़ लिए, अब बनाएंगे। एक कस्बे में कितना जनसंख्या था? दस हजार, नहीं जनसंख्या है दस हजार। बोला है पुरुष जनसंख्या में, पुरुष मेल में पाँच प्रतिशत की वृद्धि होती है और फीमेल जनसंख्या में, फीमेल जनसंख्या में दस प्रतिशत की वृद्धि होती है। ठीक है, तो इसको आप सोचिए, पाँच प्रतिशत मेल भी बढ़ा और दस प्रतिशत फीमेल भी बढ़ा। इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, लिखना गलत है लेकिन लिखेंगे आंसर आता है ऐसे, पाँच प्रतिशत प्लस पाँच प्रतिशत। ठीक, हम ही मान लिए पाँच प्रतिशत मेल भी बढ़ा और पाँच प्रतिशत फीमेल भी बढ़ा। ठीक, पाँच प्रतिशत मेल भी है, पाँच प्रतिशत फीमेल भी। तो सोचिए दस हजार का पाँच प्रतिशत कितना होगा ना, शून्य से शून्य परसेंटेज दो शून्य कैंसिल, पाँच सौ। अब क्वेश्चन में कह रहा था जनसंख्या दस हजार आठ सौ हो जाती है, दस हजार आठ सौ हो जाती है। अब सोचो पाँच प्रतिशत मेल या पाँच प्रतिशत फीमेल बढ़ा, एक अनुमान लगा लिए पाँच सौ बढ़ा जनसंख्या में ना। अब कुल कितना बढ़ा जनसंख्या में? आठ सौ ना, कितना बढ़ा? आठ सौ। हमको आया कितना? पाँच प्रतिशत बढ़ाने पर पाँच सौ, तो बचा कितना? तीन सौ। जनसंख्या कहाँ गया बुआ? तो हम बोल सकते हैं जो पाँच प्रतिशत है ना यही तीन सौ है। मतलब फीमेल का जो पाँच प्रतिशत है वही क्या है? तीन सौ है। फीमेल का जो पाँच प्रतिशत है वही तीन सौ है। तो फीमेल निकाल लीजिए, पाँच से काटिए, पाँच छक तीस, साठ मरतब में दो शून्य उधर चला जाएगा छः हज़ार, फीमेल हो गया छः हज़ार। अब सोचिए मेल कितना होगा, मेल तो मेल मेल देखिए वो दस हज़ार में से छः हज़ार क्या है, फीमेल है ना, जरूर चार हज़ार मेल होगा, तो मेल हो गया। हम इसमें मेल फीमेल में पहले बहुत कन्फ्यूजन थे, एम से मर्द याद कर लिए थे, कन्फ्यूजन दूर खत्म, कोई दिक्कत वाली बात। चलिए ये हो गया आपका वर्तमान जनसंख्या, ऐसे सॉल्व कर सकते हैं। अभी आप प्रैक्टिस कीजिए, बाद में इसे लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। सोचिएगा वो दस हज़ार से दस हज़ार आठ सौ हो गए, मतलब आठ सौ बढ़ा, क्वेश्चन में कितना बढ़ा, पाँच प्रतिशत बढ़ाने पर पाँच सौ, बचले कितना तीन सौ, तो यह पाँच प्रतिशत तीन सौ है, तो पाँच प्रतिशत तीन सौ फीमेल निकाल लिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, समझ में आया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है इसी प्रकार। अब सेकंड क्वेश्चन है, ये बनाइएगा ना तो आपको एक बात जरूर सीखने को मिलेगा, मालूम चलेगा ओ वर्तमान जनसंख्या कौन है। यह क्वेश्चन प्राय गलती बनने के चांस ज़्यादा रहता है। एक गांव की कुल जनसंख्या चार हज़ार है, पुरुषों और महिलाओं की संख्या में दस प्रतिशत और बीस प्रतिशत की वृद्धि होती है और परिणाम स्वरूप गांव की जनसंख्या पैंतालीस सौ हो जाती है। देखिए गांव की जनसंख्या इतना है और एक क्लू दिया, अब पूछा नए सदस्य आने से पहले गांव में पुरुष की संख्या कितनी थी, मतलब जो दस प्रतिशत बढ़ा, बीस प्रतिशत बढ़ा ना, इसके आने से पहले गांव में पुरुष की संख्या कितनी थी, मतलब चार हजार में पुरुष का एगो महिला का एगो बतलाना है। तो यहाँ पर से पुरुष पूछ रहा है, मतलब वर्तमान जनसंख्या ही पूछ रहा है, जान से डराने के लिए कोई लाइन दे दिया है, सब नहीं समझे आपका बात, ठीक है। अब बनाते हैं क्वेश्चन पहले हम, ठीक। तो गांव की कुल जनसंख्या थी चार हज़ार, तो लिख देते हैं यहाँ पर चार हज़ार, ठीक है। जिसमें से बोला पुरुष और महिला, मेल और फीमेल, मेल में दस प्रतिशत और फीमेल में बीस प्रतिशत की वृद्धि होती है, तो जनसंख्या चार हजार से पैंतालीस सौ हो जाती है, ठीक। सोचिए दस प्रतिशत ये भी बढ़ा, अब बीस प्रतिशत ये बढ़ा ना, तो बीस को हम लिख सकते हैं ऐसे दस प्रतिशत प्लस दस प्रतिशत, ऐसा हम मान के चलते हैं कि दस प्रतिशत मेल भी बढ़ा और दस प्रतिशत फीमेल भी बढ़ा, ठीक। चार हजार का दस प्रतिशत दोनों बढ़ा, नहीं, चार हज़ार का दस प्रतिशत दोनों बढ़ा, परसेंटेज दो सुना कैंसिल, चार सौ बढ़ा, दस प्रतिशत का मतलब हो गया चार सौ, तो बचल कितना? ओ चार हज़ार से पैंतालीस सौ हो गया ना, मतलब बढ़ा इधर पाँच पाँच सौ, कितना बढ़ा? पाँच सौ, इधर चार सौ, तो पाँच सौ में से अगर चार सौ घटा दिया जाए तो हमारे पास बचा सौ। अब परसेंटेज में ये दस बचल है, तो हम बोल सकते हैं जो फीमेल का दस प्रतिशत है ना, वही तो सौ है। तो फीमेल निकाल लीजिए, शून्य से शून्य गया, अब परसेंटेज से गुना हो जाएगा, गुना भाग कर लीजिएगा एक हज़ार। फीमेल हो गया एक हज़ार, चार हज़ार में से तो मेल कितना हो जाएगा बुआ? तीन हज़ार। ये वर्तमान जनसंख्या था, ध्यान दीजिएगा, नए सदस्य आने से पहले गांव में पुरुष की संख्या कितनी थी, मतलब इस पर बतलाइए, इसी पर जो सदस्य बढ़ा ना, इससे कोई मतलब नहीं है, तो हम वर्तमान जनसंख्या लेके ही चले हैं, ठीक। किसी शहर की जनसंख्या आठ हज़ार थी, एक वर्ष में पुरुषों की जनसंख्या में दस प्रतिशत, स्त्रियों की जनसंख्या में आठ प्रतिशत की वृद्धि हुई, लेकिन कुल जनसंख्या में नौ प्रतिशत की वृद्धि हुई, तो शहर में पुरुष स्त्रियों की जनसंख्या क्या थी? ध्यान दीजिए, यहाँ थी लगा हुआ है, आठ हज़ार थी, तो बतलाइए कितना है पुरुष है कितना महिला है, पूछने का मतलब है। ध्यान दीजिएगा एक बात, अब आठ हज़ार से कितना हुआ नहीं दिया हुआ है, लेकिन बोल रहा है नौ परसेंट की वृद्धि हुई, आठ हज़ार का नौ परसेंट निकाल लीजिए, ठीक है। चलिए बनाने का प्रयास करते हैं, ठीक है। जनसंख्या थी आठ हज़ार, मेल और फीमेल, मेल में बढ़ा दस प्रतिशत और फीमेल में आठ प्रतिशत, ठीक है। और कुल जनसंख्या में नौ प्रतिशत की वृद्धि हुई, आठ हज़ार का नौ प्रतिशत कितना आएगा? तो सिंपल है, आठ नौ बहत्तर, सात सौ बीस, बहत्तर आ गया। अब परसेंटेज दो सुना गया होगा तो सात सौ बीस बढ़ गया, मतलब देता ना था आठ हज़ार सात सौ बीस देना चाहिए था, लेकिन बोले जनसंख्या का नौ प्रतिशत बढ़ गया, मतलब सात सौ बीस बढ़ गया। अब सोचो दस प्रतिशत को हम क्या लिख सकते हैं, आठ प्रतिशत और प्लस दो प्रतिशत, तो हम बोल सकते हैं आठ हज़ार का आठ प्रतिशत पे निकाल लेते हैं, तो अठी अठी चौंसठ, परसेंटेज के दो सुना गया छः सौ चालीस, इधर कितना है? सात सौ बीस, तो सात, सात सौ बीस में से छः सौ चालीस घटा लीजिए, शून्य बारह में चार गया आठ, अस्सी। क्लियर? अस्सी बढ़ गया ना, आठ परसेंट ये भी बढ़ा, आठ परसेंट ये भी बढ़ा, तो पूरा मिला के छः सौ चालीस बढ़ा मान लेते हैं। और क्वेश्चन में बोल रहा है पूरा नौ परसेंट बढ़ा है, मतलब सात सौ बीस बढ़ना चाहिए। छः सौ चालीस बढ़ा है, सात सौ बीस होना चाहिए था जनसंख्या बढ़ के, तो अस्सी कमा ना, तो अस्सी किसके कारण से कमा? तो वही दो प्रतिशत के कारण। जरूरी दो प्रतिशत ही अस्सी है, दो प्रतिशत ही तो अस्सी है। तो हम बोल सकते हैं क्या, यहाँ पर लिखते हैं मेल का दो प्रतिशत ही अस्सी है। काटिए चालीस मरतबे में, अब परसेंटेज नीचे में हो जाएगा, गुना हो जाएगा तो सुना मेल हो गया चार हजार। ठीक, तो फीमेल कितना? फीमेल, ओ फीमेल आठ में से चार हजार मेल है तो फीमेल भी चार हजार। अब जो पूछे टिक मार लीजिएगा। जैसे क्वेश्चन पूछ रहा था कुल जनसंख्या में नौ प्रतिशत की वृद्धि हुई तो शहर में पुरुष और महिला की जनसंख्या क्या थी, बता दिए चार चार हजार थी। अब देखिए जब आप कुछ आगे पढ़िए, एक चैप्टर है एलिगेशन, कौन सा चैप्टर है? एलिगेशन, तो वहाँ पर आप इस मेथड से भी बना सकते हैं। कुल जनसंख्या नौ प्रतिशत की वृद्धि हुई ना, मेल बढ़ा दस प्रतिशत, अब फीमेल बढ़ा आठ प्रतिशत, तो घटाते हैं दस में से नौ के लिए तो एक, नौ में से आठ गया तो एक। माइनस प्लस मतलब नहीं है जो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, किसी में से घटाइए, एगो बड़ा होगा तो एगो छोटा होगा, एगो नौ से बड़ तो एगो नौ से छोट रहा, ये एलिगेशन मेथड है। जब कुल जनसंख्या दिया रहे और बंटवारा भी किया रहे, मेल भी दिया हुआ है फीमेल भी, कुल भी दिया है, जिसको बोलते हैं चीरफाड़, बीच में दे दिले आई आई से चीरफाड़ कर दिया, मतलब बंटवारा कर दिया, तो एलिगेशन रूल लगाते हैं। तो हम बोलेंगे वन रेशियो वन, मेल भी वन रेशियो फीमेल भी वन, तो वन रेशियो वन का अनुपात होगा। और डायरेक्ट रेशियो पूछता तो आप इस मेथड से बना सकते थे। अब देखा यहाँ पर जनसंख्या आया ना, यहाँ पर जनसंख्या कितना है, एक है मेल में फीमेल में एक, जनसंख्या कुल कुल दो, और क्वेश्चन में कुल जनसंख्या आठ हजार है ना, तो हम बोल सकते हैं दो बराबर आठ हजार। मेल पूछेगा तो एक से गुना, चेक काट लीजिए, दो चौका आठ, एक का वैल्यू चार हज़ार है तो ये भी चार हज़ार हो जाएगा, ये भी चार हज़ार। सो एक का वैल्यू चार हज़ार, ये एक है तो ये भी चार हज़ार हो गया, ये भी चार हज़ार हो गया। ये दूर रहता, एक का वैल्यू चार हज़ार, दो तो चार दूना आठ हज़ार हो जाता है, ठीक। ऐसे बना सकते हैं आप। सर और सब क्वेश्चन को हाँ बुआ उसका बीच वाला परसेंटेज निकाल लीजिए, बना लीजिए, तो उसमें गुना भाग ज़्यादा करना पड़ेगा, ठीक है। इस टाइप से बनाइए। एक क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है, एक कस्बे की जनसंख्या इतना है, प्रतिवर्ष दस प्रतिशत की दर से निरंतर वृद्धि हो रही होती है, हो तो तीन वर्ष बाद वर्तमान जनसंख्या की कुल वृद्धि कितनी है?